Good morning all of you, my name is Jyoti and welcome to my channel आज हम बात करेंगे short vowel sound of U के बारे में तो पहले खीटरा बच्चों को pictures के थूप तो बताना ही है जैसे कि R U G Rug, C U P Cup और सारे वर्ड एक बार में हम लोग देख लेते हैं B U G Bug, H U G Hug, J U G Jug, M U G Mug, R U G Rug यहाँ पे भी यही है U B Up, C U B Cub, R U B Rub, T U B Tub, U M Um के words है G U M Gum, H U M Hum, M U M Mum, S U M Sum और आप इस तरीकी से छोटे से sentence बच्चों को करा साथ है आका बीना टब और यहाँ U T Ut, C U T Cut, N U T Nut, H U T Ut And again U N Un, B U N Burn, F U N Fun, G U N Gun, R U N Run, S U N Sun And U P Up, C U P Cup, P U P Pup, S U P Sub, इस तरीके से बच्चों को बढ़ा रहा है U D Ut, B U D Bird, M U D M Bird और कुछ exercises जो मैं आपको बढ़ाती हो जैसे आप छोट-छोटी sentence इस तरीके से दे सकते हैं पहले तो बच्चे को A Cub in a Tub, इस तरीके से और यहाँ पे है, Color the Tubs That Have Words of Up Family जैसे की C U B Cup तो इसको Color कर सकते हैं G U M Gum को नहीं क्योंकि अब डूंड रहे हम तो R U B Rub इसको Color करना है यहाँ पे बच्चों को इस तरीके से कुछ भी दे सकते हैं और यहाँ पे जैसे की Box है, Heart है, Run है तो Heart पे Circle, Cod है, Man है, Pup है, तो Pup पे Circle बच्चों की वह कैब भी इन हैं, जोगी Mud पे Circle किया है Cup पे, यहाँ Bird पे, यहाँ Sun पे तो आप इस तरीके से exercise करा सकते हैं और मैं आपको और exercise दिखाती हो यह देखिए, कुछ exercise हैं जैसे की H, M, R, J, D यह वर्ड, C, Caterpillar के अदर तो बच्चों को बताना है यहाँ पे, कि आपको U, G लगाना है तो अब U, G है इस तरीके से लगा के और आगे इन्हें यह वर्ड, Apply करने है जैसे की, Hug फिर आपने U, G लगाया तो फिर बच्चों को लगाना है मग, इस तरीके से तो उन्हें अच्छा मज़ा आएगा और यहाँ पे, Help Tipsy, Read इस वर्ड, Loud तो है, But, Sun Cut, Burn, Nut, बच्चों को Loudly कराना है यह और यह भी करानी है अब इस तरीके से करा सकते, जैसे कब है तो कब पे सरकल यहाँ मम है, मम पे सरकल यहाँ टाब है, टाब पे सरकल You and Un है, तो Un वाले ढूनेंगे बन, तो इन पे सरकल करेंगे यहाँ पे जैसे कि Un, Sun Sun पे सरकल करेंगे Fun, Fun पे सरकल करेंगे तो यह exercise काफी हल्फुल रहेगी और यह एक और sheet है जो मैं आपके साथ एक बार पढ़ना चाहूंगी जैसे कि बन है तो बन पे बताना आपको बच्चों को पिच्चर पे उसे मैच कर देना है कप पे टब पे कप पे और हग पे तो यह शीट काफी हल्फूर रहेगी और बच्चों को इस तरीके से आप काम बना के दिए जैसे हमेशा बताती हूं आपको ब्यूजी हग ब्यूजी बग इस तरीके से उन्हें काफी एक तो लिखना कम पड़ेगा उपर से समझ आएंगे चीछे तो इस शीट ने जरूर इस तरीके से बना के दिजिए और पिक्चर वाली बुक से ही बढ़ाई है और वीडियो अगर अच्छा लगो तो प्लीज ला बढ़ाई